तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप bsnl में कैसे सिम को पोर्ट कर सकते हैं, नए सिम कैसे खरीद सकते हैं, उनमें क्या आपको वैलिडिटी मिलेगी और सारी चीज़ें आपको bsnl sim port को लेकर के, नए सिम को लेकर के इस वीडियो में बताने वाला हूं। मैं डायरेक्ट आ गया हूं bsnl office में। यहां पर हमारे सामने बैठे हैं मुकेश भैया, इनसे सारी चीज़ें हम मालूम करने वाले हैं और आपको लाइव बताएंगे वो सारी चीज़ें। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत ज़्यादा कमाल की ये वीडियो होने वाली है। तो बिना देर के इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो मुकेश भैया, हमारी जनता जानना चाहती है कि नए सिम इस समय bsnl office में मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, और अगर मिल रहे हैं तो वो कितने रुपए में मिल रहे हैं, उसमें हमें क्या क्या बेनिफिट देखने के लिए मिलेंगे, कितने टाइम में वो एक्टिव कर दिए जाएंगे, वो सारी चीज़ें आप हमारी जनता को बताइए।
bsnl का सिम जो पोर्ट हो रहा है वो हो रहा है पचास रुपये में, वो पैंतालीस दिन में उसमें दो G B data unlimited call मिल रही है।
जी
और उसके लिए नया सिम लेना हो तो वो अस्सी रुपये का है।
जी
पैंतालीस दिन उसमें अनलिमिटेड डाटा, अनलिमिटेड कॉल, दो जी बी मिलता है पर डे पैंतालीस दिन तक।
पैंतालीस दिन तक उसकी वैलिडिटी होगी, पचास रुपये का सिम होगा पोर्ट वाला, और नया सिम लेता है तो नया सिम अस्सी रुपये का है।
नहीं, पोर्ट वाला पचास का है, नया सिम अस्सी रुपये का है।
अच्छा, जब आप आपके पास आएंगे वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट उसमें लगेंगे?
हाँ, बस आधार कार्ड लगेगा। आधार कार्ड सब तो सिंगल प्रिंट से होता है, मशीन लगती है, अब तो कोई दिक्कत नहीं।
हाँ, आधार कार्ड लाएंगे, वो आपको दिखाएंगे, फिर फिंगरप्रिंट वगैरह लगेंगे। तो जैसे आप sim port कराने के लिए आएंगे, आधार कार्ड आप अपने साथ लाएंगे, तो भैया हाथों हाथ उसमें आपको बायोमेट्रिक पर आपके फिंगरप्रिंट लेकर के और उसका प्रोसेस आगे की तरफ बढ़ा देंगे। तो जब आप उस प्रोसेस को कर देंगे तो पूरा सारा प्रोसेस होने के बाद कितना समय लग जाएगा उस सिम को bsnl में पोर्ट होने तक?
पोर्ट होने में तीन दिन लगते हैं, चौथे दिन चालू हो जाता है। और नया सिम तो दो घंटे में एक्टिव हो जाता है।
नया सिम जो भी लेंगे दो घंटे में एक्टिव कर दिया जाएगा।
दो
तो दोस्तों यहाँ पर भैया ने आपको सारी प्रक्रिया बता दी है पोर्ट कराने से लेकर नया सिम लेने तक की। अब लास्ट में हम भैया से मालूम करने वाले हैं कि wifi सर्विस का क्या सिस्टम है, उसका क्या सिस्टम है। जब वो broadband कनेक्शन ले रहे हैं या एयर fiber कनेक्शन करवा रहे हैं तो उसमें कितना टाइम लग जाता है एक्टिव होने में और उसको चालू होने में?
नहीं, वो तो ज़्यादा टाइम लगता है fiber कनेक्शन में, उसकी प्रक्रिया बढ़िया है।
क्या मतलब जैसे हमने आज मैं आपके पास आता हूँ और आपसे broadband कनेक्शन के लिए बोल दिया तो फिर कितने समय तक लग जाएगा?
आज बोलो तो आज ही लग जाएगा।
आज बोलेंगे आज ही लग जाएगा, और फिर उसकी मतलब
कोई दिक्कत आती है तो कल लग जाएगा, अगर कोई ज़्यादा लंबी दिक्कत आती है तो कल लग जाएंगे। तो
मतलब एक हद से ज़्यादा एक दिन और लग जाएगा। उसकी सर्विस क्या है?
सर्विस तो देख लो कस्टमर से, सर्विस हम तो आपसे सही बताएंगे, पहले कस्टमर से बात करो आप, क्या सर्विस है क्या सर्विस नहीं, वो तो कस्टमर बताना सर्विस कैसी है।
अच्छा, सर्विस एकदम बढ़िया मिलेगी,
हम तो
वो तो आपका कहना ठीक है, फिर भी थोड़ा बहुत तो आप बताएंगे, ये भी कहना ठीक है।
नहीं, हम तो सही बताएंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर भैया ने बताया है कि आपको bsnl broadband और bsnl fiber दोनों का कनेक्शन जैसे ही आप कराते हैं तो एक दिन में आपका कनेक्शन हो जाता है और हैंड टू हैंड आपको उसका नेटवर्क देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन हमें न्यू सिम और जब भी bsnl में पोर्ट कराते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत पड़ रही है, ये हम देख भी रहे हैं और लोग बागों से सुन भी रहे हैं कि वो तीन दिन से लगातार bsnl के ऑफिस आ रहे हैं और भैया बोल रहे हैं कि अभी ऊपर से जो सिम है वो रखे हैं, लेकिन ऊपर से अभी एक्टिव नहीं किए गए हैं। और भैया बता रहे हैं कि एक दो दिन में ये एक्टिव हो जाएंगे, तो हम फिर आएंगे एक दो दिन में। और यहाँ पर लोगों का क्या रिएक्शन है, क्या लोग बात बता रहे हैं, वो कब से आ रहे हैं, क्या परेशानियाँ उनके सामने आ रही हैं, वो आपको आगे देखने के लिए मिलेगा। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और कमेंट में बताइए कि आप कहाँ से हमारी वीडियो देख रहे हैं, आपके सामने क्या परेशानियाँ आ रही हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो में यहाँ तक बने हुए हो और वीडियो पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट में अपनी राय और सुझाव ज़रूर लिखिएगा। मैं मिलता हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।